Hello students, Nehal virtual school के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी प्यारे विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। क्या आपको पता है भारत के दो प्रमुख द्वीपीय समूह स्थित हैं, एक अरब सागर में, दूसरा बंगाल की खाड़ी में। और इस वर्ष अगर आपको पता हो, बहुत ही बढ़िया तरीके से जोश जुनून के साथ 26 दिसंबर 2004 को विनाशकारी सुनामी ने हमारे द्वीपीय समूह अंडमान व निकोबार द्वीप को प्रभावित किया था। और 26 दिसंबर 2024 को सुनामी के 20 वर्ष पूरे हो जाएंगे। ये हमें यहां पे जरूर ध्यान में रखना है। आपने जरूर सुना होगा भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट डूब गया, बिल्कुल इस सुनामी से। कौन सा बिंदु? इंदिरा पॉइंट, जिसे कभी पार्सन अथवा पिग्मेलियन पॉइंट के नाम से भी जाना जाता था। और इंदिरा पॉइंट स्थित है हमारा ग्रेट निकोबार। लेकिन आज हम इसी द्वीपीय समूह से संबंधित एक महत्वपूर्ण संकल्पना की बात करेंगे और ये संकल्पना है 10 degree channel. अब वास्तव में ये जो 10 degree channel है वो क्या है? तो यहां पे देखिए यूपीएससी की परीक्षा में 2014 में देखिए यूपीएससी 2014 की जो प्रारंभिक परीक्षा हुई उसमें एक प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप युग्म एक दूसरे से 10 डिग्री चैनल द्वारा अलग होता है। तो यहां देखिए ऑप्शन दिए गए अंडमान और निकोबार, निकोबार और सुमात्रा, मालदीव, लक्षद्वीप, सुमात्रा और जावा। तो अगर हम यहां पर देखें जोश और जुनून के साथ, तो ये है हमारा अंडमान द्वीप समूह और ये है हमारा निकोबार द्वीप समूह। देखिए बेटा बहुत ही बढ़िया। और जहां मैं बात कर रहा था ये है ग्रेट निकोबार। ग्रेट निकोबार अपने आप में महत्वपूर्ण जीवमंडल निश्चय है। और इसी ग्रेट निकोबार में स्थित है भारत का दक्षिणतम बिंदु, जिसे इंदिरा पॉइंट के नाम से जाना जाता है। बिल्कुल। लेकिन अब यहां पे महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि अंडमान द्वीप समूह को निकोबार द्वीप समूह से कौन अलग करता है? तो यहां पे आप देख पा रहे हैं शानदार तरीके से, धुआंधार तरीके से, तो ये है 10 Degree channel, ये है 10 डिग्री उत्तरी अक्षांश, और ये देखिए ये है 10 Degree channel. तो देखिए भाई साहब, ये चैनल अंडमान को निकोबार से अलग करता है। ये जो चैनल है वो अंडमान को निकोबार से अलग करता है, है ना। बहुत ही शानदार, बहुत ही अच्छा विश्लेषण। तो बताइए सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर होगा अंडमान और निकोबार। अब आप सभी को यह बताना है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस साहब ने 1943 में अंडमान व निकोबार की यात्रा करी और इस यात्रा के, देखिए इस यात्रा के 75 वर्ष पूर्ण होने पर 2018 में 3 द्वीपों का नाम बदला गया। और ये जो 3 द्वीप है, ये 3 द्वीप हैं वो हैं स्वराज द्वीप, ये नया नाम है, शहीद द्वीप, और तीसरा नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। लेकिन आप सबको क्या बताना है? आप सबको बताना है पूरे भारत का एकमात्र, पूरे भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। तो इसी प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आपको जुड़े रहना है एनवीएस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, जोश जुनून के साथ आगे बढ़ते रहिए। Wishing you all the very best.